जानिया ऐसे कौन से खिलाडी हैं जो अंतर राश्ट्रे क्रिकेट में जीता है सबसे ज़्यादा मैन आफ्टा सीरीज नमस्कार दोस्तो स्वागत थे एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल इसके स्पोर्ट के एक आपने वीडियो में दोस्तो इस जी वीडियों बढ़ते हैं और देखते हैं सब खिलाडियों को दोस्तों अंतर राश्ट्रे क्रिकेट में मैन आफ्टा मैच का खिताब जितना किसी भी खिलाडी के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्दी होती है मैन आफ्टा सीरीज का खिताब खिलाडी को उस पूरे सीरी के खिताब के नाम से भी जाना जाता है आज इस खबर से हम आपको अंतर राश्ट्रे क्रिकेट कैसे साथ खिलाडियों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने अपने क्रिकेट कैरियर के दौरान सबसे ज्यादा मैच आफ दम सीरीज का आवार्ड जीता है इस सूची मे दो बारती खिलाडी एक बांगला देशी खिलाडी दच्छड अफरीका के दो खिलाडी वेस्टन डीज की टीम के एक खिलाडी और स्री लंका की टीम के एक खिलाडी सामिल है इसमें पहने लाम सान पोलाग का है दच्छड अफरीका के के टीम के जैक कॉलिस के बाद सबसे बैतरिन प्रदर्शन आल रांडर खिलाडी माने जाने वाली सान पोलाक कराम इस सुच में सात्वे नंबर पर माजूद है सान पोलाक ट्रिकेट के दोनों फार्मेट में मिला कर कुल 11 बार मैच आफ दा मैच सीरीज का वाड जेत चुके हैं सान पोलाक ने अपने टेस्ट करिय वहीं वन्डर करिकेट में 303 मुकाबले खिलते हुए 393 विकेट लिये थे वहीं दूसरा नाम क्रिस गेल का है वेस्टन डेज क्रिकेट टीम के पूर महान सलावी बल्ले बाज जैसे क्रिस गेल अपने क्रिकेट करियर के दौरान क्रिकेट के तीनों फार्मेट में उककोल मि बल्ले से 103 टेस्ट मुकाबलों में कुल मिलाकर 4,215 निकले थे वंडे क्रिकेट में विस्टन डिस की टीम के लिए गेल 300 मुकाबले खेलते हुए 10,480 रन बनाये थे वहें T20 क्रिकेट में क्रिस गेल 58 मुकाबले खेलते हुए 1627 रन बनाये हैं वहीं अगला नाम संत जैसूरिया का है दुनिया के सबसे तर्रार सलामी बललेबाज में से एक सिरेवनका टीम के पूर महान खिलाली संत सूरिया का नाम सूची में पांच में नंबर पर मौझूद है समय पर जैसूरिया अपने क्रिकेट कैरियर के दौरा अंतर राश्ट्रे क्रिकेट में कुल मिलाकर 13 मैच आफ दा सीरीज आवार्ड जीत चुके हैं सनत सूरिया क्रिकेट के दो फार्मेट में सबसे ज़्यादा मैन आफ दा सीरीज का आवार्ड जीते हैं ट्रेस्ट क्रिकेट में सनत सूर्या तो और वंडे में 11 मैन आफ दा सीरीज का पुरुसकार पाए हैं इस पीक एट में सनत जैसूर्या स्रिलंका टीम के लिए 110 मुकाबले खेलते हुए 6993 रन बनाए हैं वंडे क्रिकेट में वे 445 मुकाबले खेलते हुए 13403 रन बनाए हैं वहें अगला नाम आता है साकिब अलहसन का बंगलादेशी क्रिकेट के सबसे बेतरें खिलारी साकिब अलहसन का नाम इस सूच में चौथे नंबर पर मौजूद है साकिब अलहसन अपने क्रिकेट करियर के दौरान कुल 13 बार मैन आफ दा सीरीज का अवार्ड जीत चुके हैं इस आलराउंडर खिलाली के नाते साकिब अलहसन बांगलादेश की टीम के लिए टेस्ट क्रिकेट में 5 बार वन डे क्रिकेट में 5 बार और T20 क्रिकेट में 3 बार मैन आफ दा सीरीज का अवार्ड जीता है साकिब अलहसन टेस्ट क्रिकेट में 56 मुकाबले खेले हैं और 3862 रन बनाए हैं वंडे क्रिकेट में 206 मुकाबले खेलते हुए 6323 रन बनाए हैं वहीं अगला नाम आता है जैक कैलिस का अंतराश्ट्रे क्रिकेट में सबसे ज्यादा बार मैन अफ दा सीरीज का खिताब जीतने वाली खिलाली की सूच में तीसरे नंबर पर जैक कालिस का नाम सामिल है जैक का करियर के दौरान कुल 15 बार मैन अफ दा सीरीज का खिताब जीत चुके हैं इस कैलिस अपने समय क्रिकेट करियर के दौरान टेस्ट क्रिकेट में नव बार और वंडे क्रिकेट में 6 बार मैन अफ दा सीरीज का खिताब जीता है जैक कैलिस दच्छिड अफ्रीका की टीम के ल साथ राव अंतर राष्ठी क्रिकेट में सबसे ज्यादा मैन आफ दा सीरीज का खिताब जीतने वाले फिलालियों की सूच में दूसरे नंबर मधा मौँजूद है बिराट को लिए अपने क्रिकेट कैरियर के दौरान अब तक 18 मैन आफ्दे सीरीजिय का खिताब जीत को है विराठ को ली अब के क्रिकेट में 3मार बंडे क्रिकेट में 9 बार और टीटेंटी क्रिकेट में 6альная मैन अफदा सीरीजिय का वार्ड जीता है वहें इसके बाद नाम आता है फचिन तन्देल उकर का भारते क्रिकेट में कुल 15 बार मैं आफ दा सीरीज का अवार्ड जीता है सचिन तेंदूलकर के इस रिकार्ड को तोड़ने के करेब विराट कोली की है आने वाले दो तीन सालों में विराट कोली सचिन तेंदूलकर के द्वारा बनाए गए इस रिकार्ड को तोड़ देंगे दोस्तों आज की अपडेट पस इतना है आपके जानकारी कैसे लिए कमेंट सेक्षिन में तैंफात ही खबर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें सेयर करें और क्रिकेट जगत के अनजानकारी यूग लिए चैनल को सब्सक्राइब करें तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में तब तक के लिए नमस्कार